Welcome to Anjana Tarot. आज हम एक और unboxing देखेंगे गणेशा's विस्पर्स। इस, इसमें हम देखेंगे श्री गणेश जी को प्रथम पूज्य कहा जाता है। ये प्रॉस्पेरिटी के भगवान, विजडम के भगवान, और ये 50 कार्ड्स का डेक है। मैंने इसको गणेश चतुर्थी पर लिया था क्योंकि मैं भगवान गणेश से कनेक्टेड हुई थी। तो बहुत ही ब्यूटीफुल डेक है और ये एंजला हार्टिफाइड ने बनाया है। So thank you, feeling blessed to have this deck in my life. तो आज हम इनके 50 कार्ड डेक्स को देखते हैं और क्या मैसेजेस हैं, एंड तक बने रहिए। हम आज इसकी एक reading कर लेंगे, व्हाट्स your life purpose करके। तो चलिए देखते हैं कि क्या कार्ड्स निकलते हैं। तो पहला कार्ड है बिगिनिंग का। तो पहला कार्ड है बिगनिंग का। जीवन में कुछ भी स्टार्ट करना है तो हम श्री गणेश से अपनी बिगनिंग करते हैं। We pray to the divine whenever we start a good work. तो ये शो करता है कभी भी आपको जीवन में कुछ भी, चाहे परीक्षा देनी है, इंटरव्यू देना है, हम भगवान का आशीर्वाद लेकर जाते हैं। तो ये God blesses us and removal all the obstacles for a new start, new beginning, new career. Even if you are getting married, married we take the blessings of the divine. Then when the life doesn't go the way we want, जब हम चाहते हैं जीवन में सब कुछ अलग हो, अ, अ, अलग हो रहा है, उथल पुथल जैसे हम चाह रहे हैं वैसे जीवन नहीं हो रहा, तो हम भगवान की शरण में जाते हैं और अपने आप को सरेंडर करते हैं और भगवान से प्रार्थना करते हैं कि मेरे जीवन में सब कुछ आगे अच्छा ही हो। तीसरा आता है हमें जीवन में खुश रहना चाहिए, यही हमारा रियल सोल का पर्पस है। Be happy at the present moment and enjoy. और श्री गणेश हमें कहते हैं जीवन में जब भी रात को सोएं तो हमेशा सेल्फ रिफ्लेक्शन करके सोएं कि आज मेरे जीवन में क्या अच्छा हुआ और आगे और क्या अच्छा हो सकता है, आज मैंने क्या मिस्टेक कमिट की। तो एक जर्नल बनाइए और उसमें सेल्फ रिफ्लेक्शन रोज करिए। डायरी राइटिंग एक पार्ट ऑफ the ritual होना चाहिए। हमारे जीवन में अ, हम जब भी सांसें लेते हैं तो हमारी एनर्जी चेंज होती है। तो श्री गणेश भी कहते हैं अपनी एनर्जी को चेंज करके, डांस करके, सिंगिंग करके अपने वाइब्रेशंस को चेंज करिए। जीवन में फुलफिलमेंट तभी प्राप्त होगी जब हम कर्म करेंगे। कर्म की गति अच्छी रहेगी तो ही जीवन में फलों की प्राप्ति होगी। तो हमारे जीवन में जितनी भी चीज़ें हमारे इर्द गिर्द हैं उसको सस्टेनेंस के लिए, हमारे सर्वाइवल के लिए भगवान ने हमें पर्याप्त रूप में, पर्याप्त मात्रा में दी हैं, इसलिए हमें उनके ग्रैटिट्यूड करना चाहिए। भगवान ये भी कहते हैं कि अगर हम एंटिसिपेट करके हम ये सोचें कि हमारा फ्यूचर अच्छा होगा तो वाकई में अच्छा होगा। अगर हम थोड़ा सा भी नेगेटिव सोचते हैं, नहीं यार मेरे साथ अच्छा नहीं हो सकता, मेरे तो ऐसा ही है, अगर हम सेल्फ डाउट को लेके आते हैं तो हमारा फ्यूचर जो है उसी के अनुसार चलेगा। So it already depends upon your thought process.
कभी भी पढ़ाई करें उसमें हम कंसंट्रेट करें, एक फोकस बनाए रखें तो हमारा कंसंट्रेशन पावर बढ़ेगा। हमें हमेशा एक हाथ से देना चाहिए। अगर एक हाथ से हम रिसीव करते हैं तो one part should always be give at least a small amount of your salary, of your knowledge, of your time, of your efforts. So these were the 10 cards which I have pulled. इसको I will keep it here. The next card is embrace what is coming in your life, the opportunities, the gifts, the abundance. तो उनको हमेशा हमें एम्ब्रेस करने की ज़रूरत है। जीवन में एक क्षण, 24 आवर्स में एक टाइम ऐसा होना चाहिए जब हम चाइल्ड लाइक एक्सप्रेशन करें, where there is no fear and we should thank the God and be like the child and enjoy the moment. तो child doesn't have any fear and we should understand. हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। क्या अंडरस्टैंड करना है ये हमारे लाइफ के सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है कि क्या हमें अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। जीवन में ट्रैवल का बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जब हम भगवान के क्रिएट किए हुए नेचर को एक्सप्लोर करते हैं, ट्रैवल करते हैं, तो हमारे जीवन में बहुत कुछ बदलता है। We got our attitudes towards looking at the problem changes. हमारा परसेप्शन चेंज हो जाता है और भगवान हमें बहुत कुछ उस दर्शनों में, जब हम भगवान के दर्शन करते हैं तो हमें बहुत कुछ रिवील करते हैं कि हमारे जीवन में मैजिक और मोमेंट्स कैसे आने वाले हैं। सो, जीवन में जब भी हमारे पास नेगेटिविटी आए उसको हमें क्लियर करने की ज़रूरत है, डिटॉक्स करने की ज़रूरत है, व्रत रखने की ज़रूरत है। कुछ ऐसा छोटा मोटा करें जिससे कि हमारी वो एनर्जी, नेगेटिव एनर्जी क्लियर हो। हम लेट गो कर सकते हैं, मेडिटेट कर सकते हैं, डांस कर सकते हैं, कहीं जा सकते हैं। Change of place, environment can change the thoughts. Always meditate to know about your inner self. और हमेशा ओपन रहें विद एन एटीट्यूड कि God is always the giver and he will give you a lot. भगवान हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा देते हैं। जब भी हम अगरबत्ती जलाते हैं हमारे जीवन में उसका ऑरा चेंज हो जाता है, प्लेस की एनर्जी चेंज हो जाती है। तो कई लोग धूप, सेज कुछ भी जलाकर आप अपने एनवायरनमेंट को क्लेंस कर सकते हैं। हमेशा जब भी हम डिवाइन से कनेक्टेड होते हैं, डिवाइन हमेशा हमें प्रोटेक्शन देते हैं, सिक्योरिटी देते हैं। तो ये 20 नंबर का कार्ड है, तो ये भी हम यहाँ रख देते हैं, 1 टू 20। 21 कहता है डिटर्मिनेशन। जब भी कोई कार्य करें हमें, हमारे पास डिटर्मिनेशन होना चाहिए, डिसीजन लेने की पावर होनी चाहिए, तभी हमारे जीवन में सारे बॉडी में हार्मनी होगी। कितनी ब्यूटीफुल इसकी, अ, पिक्चराइजेशन है, कितनी ब्यूटीफुल ये पेंटिंग है। तो आप देख सकते हैं कितनी डेप्थ है हर एक कार्ड में। The colour combination, it shows prosperity, it shows all the symbols, various symbols. If you can read through this, the it shows the 7 chakras well balanced in Lord Ganesh. And, uh, he is a God of, you know, bestower of good things, good deeds. All your wishes get fulfilled. Even if you look at this picture, it brings a lot of harmony in your life. तो ये देख सकते हैं तो किस तरह ये Tarot कार्ड्स आप एकदम से कनेक्ट हो सकते हैं। इतना ब्यूटीफुल, अ, पेंटिंग और पिक्चराइजेशन मैंने नहीं देखा, और क्वालिटी ऑफ द कार्ड्स भी बहुत ही अच्छी है। सो यू कैन सी एक तरफ ये बना हुआ है Lord Ganesha on with the lotus, and on the other side is a beautiful, uh, various forms of Ganesha. This, this, this shows that you get empowerment. आप देख सकते हैं this card is full yellow in color. It shows lot of, uh, prosperity, abundance coming into your life. You are getting empowered, you are getting blessed. And, uh, the number is also an angel number 23, which is 5, Panchamam Karyam Siddham. That means when you balance the 5 elements in your body, definitely there is empowerment. Then you have to see everybody has the whole. Open your heart chakra. जब आप universal love से भर जाते हैं, you directly connect with your crown chakra and your heart chakra gets aligned. This is called alignment of mind, body and soul, where you see everybody as the same part of the universe. So be flexible for change. You will get definitely when you become more and more spiritual, you get lot of insights. आपके जीवन में आपको बदलाव लाने के लिए insights मिलते हैं। किसी न किसी जन्म में आप गौतम बुद्ध जैसे एनलाइटेंड हो जाते हैं। देखिए इस कार्ड को, the color of this light is violet. So crown chakra को ये रिप्रेजेंट करता है। आपको एनलाइटमेंट तभी मिलती है when there is total union with the divine. So, and all this will happen in one lifetime or the other if you have patience. आपके पास अगर patience होगा तो ही आप उस सब चीज़ों को अचीव कर पाओगे। और पेशेंस आने के लिए क्या क्वालिटीज़ की ज़रूरत है, हमें पॉजिटिव आउटलुक रखने की ज़रूरत है। आप यहाँ पे देख रहे हैं 5 heads. So 5 heads shows the 5 elements of your life, the 7 auras, the 7, uh, bodies which we have, they all are aligned with the over self and the under self. So you have to define what priorities are very important, whether you have to balance your personal, professional, mental, emotional and spiritual life or not. So prioritize your life accordingly and take a major decision. जब भी आपको डिसीजन ना सू-, सूझे तो आप डिवाइन से कनेक्ट होइए और तब डिसीजंस लीजिए। जीवन में स्थिरता लाना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। That steadfast balance is very important. And when you don't have a balance, ask for some guidance from your elderly people. अपने पूर्वजनों, गुरुजनों से जरूर एडवाइस लीजिए। बहुत ही सुंदर कार्ड है ये 35, अ, 33। और नेक्स्ट है हमारे पास हमेशा एक चीज़ की, अ, ये है, वो है कैपेसिटी टू लव। हमारी माता हमें हमेशा निस्वार्थ भाव से प्यार देती है, तो हमें भी वो प्यार हमेशा दूसरों में बांटना चाहिए। आपके जीवन में पर्सनल ट्रांसफॉर्मेशन होगा।
आप अपने ही इमोशनल ट्रॉमास को हील कर पाएंगे जब आप इस साइंस को समझेंगे, इस विज्ञान को समझेंगे। और आपको कुछ क्रिएटिविटी कल्टीवेट करने की ज़रूरत है, जैसे म्यूज़िक है, डांस है, पोएट्री है, कुछ भी ऐसा आप क्रिएट करते हैं तो आपकी लाइफ में बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं। अगला कार्ड है nurture. As mother nurtures everybody, so similarly you should have motherly love, compassion, kindness in yourself. So this card of nurture shows the feelings of kindness and compassion. ये करुणा को दिखाता है, दया को दिखाता है, किस तरह माँ निस्वार्थ भाव से, भक्ति भाव से अपने बच्चे का लालन पोषण करती है, वो भावना आपको लाने की ज़रूरत है। जीवन में बहुत सारी चीज़ें ऐसे होती हैं, हमें जो भी मिला है, रंग रूप, वेश, भाषा, भूष, always accept what you are, the caste, creed, colour, whatever you have, accept it as this, and always be on a spiritual quest. Means अपने आप को ढूंढे, who you are in real life. उस रियल लाइफ को ढूंढने की कोशिश करिए कि हमें जीवन में, हमारा जीवन का रियल पर्पस क्या है, हम, हमारे पास क्या-क्या बिलोंगिंग्स हैं, हम क्या उनका ख्याल रख रहे हैं कि नहीं, हमारे जीवन में हम क्या अचीव करना चाहते हैं, क्या हम, अ, फेम को अचीव करना चाहते हैं या नॉलेज को अचीव करना चाहते हैं। So Riddhi and Siddhi is the achievement. Uh, be innocent like a child and God will bless you with prosperity. कितना ब्यूटीफुल कार्ड है ब्लेसिंग्स का, देखिए हर तरफ से ब्लेसिंग्स आ रही हैं। It shows a blessings coming from all direction and you are having a very prosperous life. Prosperity is all around you. Then the there is a always be curious. देखिए क्यूरियसिटी कितनी इंपॉर्टेंट है जीवन में स्प्लेंडर को लाने के लिए। अगर आप क्यूरियस नहीं होंगे, कि जानने की इच्छा नहीं होगी, life will not be so pleasant. So always be curious, oh why there is a butterfly, how does it become a butterfly. तो धीरे धीरे इन चीज़ों की नॉलेज लीजिए। जितनी ज़्यादा आप क्यूरियस होंगे, your wisdom will increase. Then have joy in small small things. छोटी छोटी चीज़ों में खुशियाँ ढूंढने की कोशिश करिए, because you will always have the divine support. तो यहाँ पे ओम का सिंबल शो करता है डिवाइन फ्रीक्वेंसी को। Everything is related to the Om, omnipotent sound है, फ्रीक्वेंसी है। तो God is in everything, every sound, every picture, everything, whatever you see, there is always a divine thing. And whenever you feel tired in life, always don't forget to take rest and relax yourself. And the last card is the card of strength and courage, because God represents strength. You, your true potential represents strength. So these are the beautiful 50 cards which I have shown you.
Now let's do a reading. अब हम इन्हीं कार्ड से reading करते हैं कि आपका लाइफ पर्पस क्या है। सो, ये देखते हैं। So let's pick out, let's shuffle. देखिए, अगर इसकी आपको एनर्जी चेंज करनी है, you have to shuffle with the non dominating hand and shuffle as much. This is called knocking of the cards. आप इसको नॉक करिए and then you shuffle as much as you can. When you have to feel that you have done a reading for the client and then you have to shuffle it off, जितनी बार आप शफल करेंगे उसकी एनर्जी चेंज होगी and all the bad और negative energy will be knocked off from these cards. So now let's pick three cards from this pile. तीन कार्ड्स पाइल में से पिक करते हैं, देखते हैं आपका लाइफ पर्पस क्या हो सकता है। तो पहला कार्ड निकला है एक्सेप्टेंस का। जीवन में हमेशा एक्स, एक्स, um, सॉरी, एक्सेप्ट करिए जैसे भी आपका जीवन है। So the first card is acceptance. Always be on a spiritual quest. So that is the life purpose, that you should always do some kind of meditation and the outcome will be blessings. So beautiful life purpose nikla hai. Accept what is given to you by God, whether it is whatever knowledge you have, whatever skill you have. And the real purpose of your life is a spiritual quest. Everybody should be on a spiritual quest of who they are, and the outcome will be a blessings. तो ये थी आज की reading. ये reading बताती है कि हमारे जीवन का पर्पस क्या है। देखिए, किसी का, अ, रंग रूप काला है, किसी का गोरा है, कोई मोटा है, कोई पतला है, कोई अमीर है, कोई गरीब है। So accept all the things as you are, whatever physical things you have got, whether you are lacking something or this, because everybody is on a soul journey. सभी आत्मा अपनी एक जर्नी पर आए होते हैं और वो जर्नी प्लान करके आते हैं कि मेरे जीवन में क्या होने वाला है और क्या मेरे रिश्तेदार रहेंगे, कैसे मेरी जर्नी होगी। तो हमें इस जन्म में हम क्या सीखने आए हैं, हम कौन हैं, हम क्या आत्मा है और इस आत्मा की प्रगति के लिए हमें क्या करना चाहिए, ये हमारा क्वेस्ट होना चाहिए। हमें मेडिटेट करना चाहिए, रिफ्लेक्ट करना चाहिए और क्या हम इसमें लर्न कर रहे हैं, क्या हमारी इन्वॉल्वमेंट हो रही है, क्या हम वो संस्कार सीख रही है, क्या आत्मा सीख रही है। हमें बर्थ और डेथ को एक उत्सव की तरह मनाना चाहिए। Celebrate birth and death as a celebration because both are unique in their own way. Death is just a change of body and birth is you are coming into a new body. So always be blessed with whatever parents you have. Give gratitude to all the worldly things that you have in your life. When you give gratitude and you accept, then you, when you, uh, do the spiritual quest, you definitely will have a life purpose. You'll find that purpose in that quest, and definitely the outcome is blessings from the universe. The universe will bless you and you'll move on to the next lifetime, and enlightenment you will definitely get. So these are the beautiful cards which, uh, are designed by Angela Hatfield. So I feel really blessed to See these beautiful cards, the beautiful paintings on this card, uh, especially the cards of, uh, harmony. If you see the color, vibrancy, the each card has got a very unique, um, painting. इसमें बहुत ही सुंदर पेंटिंग है। आप इतने कनेक्टेड हो जाते हैं इन कार्ड्स को देखकर, आप you really feel that you know there is a divine connection when you see the Lord Ganesha. You feel the real life connection between these cards. बहुत ही ब्यूटीफुल कार्ड्स हैं। If you see this card, it's spiritual practice, the, the card of, uh, harmony, the card of vibrancy, the card of enlightenment, empowerment, beautifully drawn, and each represents your, uh, chakras. See the color violet, so beautifully done. See, this card is related to your Agna chakra, this related to your, uh, throat chakra, this card is related to your heart chakra, this card is related to your solar plexus chakra. So every card is related to the seven chakras in between, uh, beautifully drawn, uh, which shows each chakra clearly. तो ये चक्रा से दी है। I am feeling really blessed, uh, to have these cards, and you can also order them from Amazon and buy these cards. So this is Whispers of Lord Ganesha. I again show you. This is Whispers of Lord Ganesha by Angela Hartfield. So if you too feel connected, you can buy these cards. So thank you very much for liking this oracle unboxing with me. एक और वीडियो में फिर मिलते हैं एक और कार्ड बॉक्स के साथ। Thank you very much.